हाय एवरीवन, आज का डिस्कशन है कंट्रोल सर्किट और पावर सर्किट के बारे में। कंट्रोल सर्किट और पावर सर्किट को कैसे स्टडी करते हैं तो उसी पे बेस्ड है। जैसे आप ड्राइंग ओपन करेंगे तो वो अलग अलग पेजेस में रहता है। एक पेज में कंट्रोल सर्किट रहेगा, सेकंड पेज में फिर पावर सर्किट रहेगा। तो वैसा ही है, पहले पावर सर्किट को हमने सीट नंबर 1 पे रखा है। नेक्स्ट है कंट्रोल सर्किट, उसको एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ से यहाँ तक सीट नंबर 2 है। सो पावर सर्किट पे आते हैं। पावर सर्किट जिस इंडक्शन मोटर है तो 3 फेज चाहिए, तो लाइन 1, लाइन 2, लाइन 3 एक है, 3 फेज है बस बार में, और उसके बाद एक न्यूट्रल रहता है एज एन ऑप्शन। उसके बाद नेक्स्ट आएगा MCCB, moulded case circuit breaker. उसका एक नोटेशन रहता है, अलग अलग इक्विपमेंट का अलग अलग नोटेशन जनरली रखते हैं ड्राइंग्स में। तो MCCB को Q से नोटेशन है, नोट करते हैं। POWER CONTACTOR, उसके बाद नेक्स्ट आएगा KM। इसको ऑपरेट करने के लिए सप्लाई चाहिए उसके कॉइल्स के cross, phase and neutral. Since KM यहाँ पे है तो it need a phase and a neutral, तो उसके बाद ये ऑपरेट होगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है ASS, that is यहाँ पे जैसे CT का सिंबल है, ये 3 CT है, नेक्स्ट CT यहाँ पे भी CT है, तो ये 3 CT के through ASS ampere selector switch, तीनों फेज में कितना करंट जा रहा है वो हम लोग चेक कर सकते हैं। इसको एक नॉब रहेगा, 3 नॉब के थ्रू RYB या फिर लाइन 1, लाइन 2, लाइन 3 में कितना करंट जा रहा है तो वो चेक करते हैं एम्पियर सिलेक्टर स्विच से। नेक्स्ट है मोटर प्रोटेक्शन रिले MPR। ये दो जगह यूज़ किया है हमने MPR। तो इस सीटी का काम है अगर करंट इक्वल है या फिर अनबैलेंस्ड है या ज़्यादा करंट ले रहा है, मोटर स्टॉल हुआ, तो ये पर्टिकुलर सीटी करंट कैलकुलेट करके इसका जो लाइक जो भी सिस्टम है, जो भी सेटिंग है, उसके अकॉर्डिंग ये NO/NC contact उसके अकॉर्डिंगली ऑपरेट होता है। अगर नॉर्मल रनिंग है तो NC रहेगा, इन केस कुछ करंट अनबैलेंस है, ज़्यादा करंट है, तो पर्टिकुलर कॉन्टैक्ट NC होके ट्रिप का इंडिकेशन दिखाएगा। और लास्टली इंडक्शन मोटर है। सो ये पावर सर्किट था, क्वाइट सिंपल था। नेक्स्ट आते हैं कंट्रोल सर्किट पे कि ये पूरा प्रोसेस होता कैसे है स्टेप बाय स्टेप। तो कंट्रोल सर्किट बेसिकली 110 वोल्ट या फिर 240 वोल्ट AC पे काम करेगा ये पूरा जो सिस्टम है। तो सबसे पहले MCB रहता है, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। इसको ऑन करने के बाद ही जो कंट्रोल पावर है लाइक 110 वोल्ट, वो यहाँ से इधर जाएगा या फिर ये इधर जाएगा। तो MCB on किए, हमारा जो 110 वोल्ट या फिर 240 वोल्ट AC है वो इस पार्ट में आया। सो नॉर्मल कंडीशन में MCB on होने के बाद सिंस पैनल ऑफ है तो ये पार्ट KM जो मेन कॉन्टैक्ट है, पावर कॉन्टैक्ट है, उसका एक NC use करने के बाद ये यहाँ पे ऑफ इंडिकेशन दिखाएगा। ओके, और कंट्रोल सर्किट स्टडी करने के लिए अलग अलग जगह पे फेरुल नंबर रहता है। फॉर एग्जांपल सब जगह लिखने के लिए नहीं था, बट एक एक जगह पे मेंशन किया हुआ है J101 या फिर J102, तो अलग अलग जगह पे फेरुल नंबर रहेगा। ओके, और ये अलग अलग कॉन्टैक्ट कहाँ कहाँ से कैसे रिलेट करना है, जैसे कि ये कॉन्टैक्ट के बारे में हम लोग को पता करना है तो ये कहाँ से आया है, इसका सोर्स कहाँ है, तो उसके लिए ऐसा लिखा रहेगा उस जस्ट पर्टिकुलर पार्ट के नीचे, सीट नंबर 2 4C। Okay, उसको कैसे स्टडी करते हैं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सीट नंबर 2, जैसा मैंने बताया, ये सीट नंबर 1 है, ये सीट नंबर 2 है, तो सीट नंबर 2 ये पर्टिकुलर हुआ 4 and C। Okay, सो ये जो हमारा कंट्रोल सर्किट का डायग्राम है, सीट है, उसको सीट नंबर 2 के साथ अलग अलग एक्सिस पे अलग अलग तरीके से डिवाइड किया जाता है। लाइक इस पार्ट को 1 2 3 4 5 ऐसे डिवाइड किया गया है, और इधर से A B C and D। So ये पार्ट ऐसा जाएगा ऐसे करके, and this part will go like this top. तो यहाँ 4C mention है। 4C का मतलब क्या हुआ, तो 4 ये हुआ, तो यहाँ से यहाँ तक का जो भी पार्ट है वो 4 के अंदर कैलकुलेट होगा, ये पूरा पार्ट, एंड then C ऊपर है। तो फाइनली अगर यहाँ से अगर आप देखेंगे तो 4 ये आया एंड C ये आया, तो 4C। Okay, seat number 2 and 4C, तो KM ये रहा। अगर ये ऑपरेट होता है तो ये NONC change होगा, ऐसा है। तो जब स्टार्टिंग में जब सिर्फ MCB on किया है तो ये वाला यहाँ तक सप्लाई जाएगा, इसको सप्लाई मिला, यहाँ पे न्यूट्रल मिला, फेज न्यूट्रल मिला, और ये NC है because इसमें कोई मूवमेंट नहीं है, कुछ चेंजेस नहीं है, तो ये पर्टिकुलर LED glow करेगा, that is off condition. Okay, एक और ऑप्शन रहता है टेस्ट बटन का। सो इस केस में MCCB ये ऑफ कंडीशन में रहता है। ये जो NC है that is in off condition, अभी ऑन नहीं किया हमने ऑन नहीं किया, इसको ऑफ में रखा है। ऑफ रखने के बाद इसका एक NC contact लिया, ये वाला NC contact, तो सप्लाई यहाँ तक आया। इसके बाद ये प्रेस टेस्ट पुश बटन है, इसको प्रेस करेंगे तो डायरेक्टली यहाँ पे सप्लाई आएगा, फेज आएगा, और न्यूट्रल तो अवेलेबल है, तो के कॉन्टैक्ट पिक होगा, एनर्जाइज होगा। के कॉन्टैक्ट है ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट, जैसे ये POWER CONTACTOR था, ये ऑक्सिलरी CONTACTOR है। ओके, तो ये पिक होने के बाद ये वाला पिक होगा, ये NC होगा, और KM hold ये ऑन होगा, क्योंकि उसको भी फेज और न्यूट्रल मिल रहा है उसके कॉइल के थ्रू, तो ये ऑन होगा। तो ये जस्ट फॉर चेकिंग पर्पस कि हमारा सर्किट is okay. Supply इसमें कुछ नहीं होगा, मोटर को सप्लाई नहीं मिलेगा क्योंकि MCCB ये ऑफ कंडीशन में है। नेक्स्ट कंडीशन में जब स्टार्ट करते हैं हम लोग, नाइट स्टार्ट कमांड देते हैं मोटर को, तो क्या होता है, अभी इसका NC contact है, तो जब MCCB को ऑन करेंगे, मैनुअली ऑन करने के बाद, तो ये NO to NC होगा। NO to NC हुआ, यहाँ तक सप्लाई आया फेज के बाद। MPR, ये MPR का NC लिए हैं, MPR motor protection relay, MPR का NC क्योंकि हेल्दी कंडीशन में है तो सप्लाई यहाँ तक आया। उसके बाद emergency switch normally NC condition में ही रहता है, नॉर्मली क्लोज रहता है, जब उसको प्रेस करते हैं तब वो ओपन होता है। तो सप्लाई यहाँ तक आने के बाद ये सिलेक्टर स्विच है, आप या तो लोकल में ऑपरेट करना है या तो रिमोट में। इनकेस अगर लोकल में ऑपरेट कर रहे हैं हम लोग तो सप्लाई यहाँ तक आया, सिलेक्टर स्विच को देने के बाद लोकल में सिलेक्ट करने के बाद सप्लाई इधर तक आया है, फेज इधर तक आया है। और उसके बाद ये लोकल का पुश बटन है, लोकल का पुश बटन, और ये KA का होल्डिंग कॉन्टैक्ट रहता है, इसके बारे में आता है। तो और ये फ्यूचर इंटरलॉक है, अगर आपको प्रोसेस में कुछ और ऐड करना है, कुछ सेफ्टी फीचर्स ऐड करना है, तो ये पर्टिकुलर पॉइंट हम लोग यूज़ कर सकते हैं। ये एज ऑप्शन रहता है, अगर नहीं यूज़ करना है तो इसको डायरेक्टली हम लोग लूप कर देंगे। फाइन। जब लोकल में सिलेक्ट करके अगर पुश बटन को हम प्रेस करते हैं लोकल से फील्ड में मोटर के पास, तो सप्लाई यहाँ तक आएगा, इसको आने के बाद इसको मिलेगा और फाइनली KA को मिलेगा, that is auxiliary contactor. तो ये इस कॉइल को, KA के कॉइल को फेज और न्यूट्रल मिला तो ये एनर्जाइज हो गया। एनर्जाइज होने के बाद इसका जो होल्डिंग कॉन्टैक्ट है, क्योंकि एक बार प्रेस करके ये तो वापस पोजीशन पे आ जाएगा, लाइक एक बार NC होगा फिर वापस से NO हो जाएगा, बट इसको कंटिन्यूस सप्लाई मिलने के लिए यहाँ पे होल्डिंग कॉन्टैक्ट यूज़ करते हैं कि ये, तो ये NC हो जाएगा, इसको मिला तो ये NO to NC हो जाएगा, तो कंटिन्यूस सप्लाई इसके थ्रू जाएगा फिर, और ये पिक रहेगा। ये KA pick होने के बाद KA का हमने एक कॉन्टैक्ट यहाँ पे यूज़ किया है। जब ये पिक होगा तो ये NC होगा, ये NC होने के बाद KM that is main contactor को कॉइल को एनर्जाइज होगा and that will turn this NO to NC। जो पहले NO था वो NC होके फाइनली ये वाला बल्ब ग्लो करेगा और मोटर ऑन इंडिकेशन दिखाएगा। अब ये NO to NC हुआ तो इसका पोजीशन चेंज होके NC to NO हो जाएगा, ये ओपन हो जाएगा और इसका जो डिस्प्ले है, ये जो LED है वो शो करना बंद करेगा, तो ऑफ कंडीशन चला जाएगा। और पैनल पे इनकेस अगर रेड है ऑन कंडीशन और ग्रीन है ऑफ कंडीशन, तो स्टार्टिंग में सप्लाई देने से पहले लाइक MCB on करने के जस्ट बाद ग्रीन इंडिकेशन आएगा क्योंकि ऑफ है। जब ऑन करते हैं लोकल से या फिर रिमोट से तो green indication sorry red indication on होगा, that is system running है। और ट्रिप हुआ तो इसका एक ऑरेंज या फिर येलो कलर का इंडिकेशन आता है, वो हम लोग डिस्कस करते हैं। फाइन।
सिमिलरली इस PLC के केस में, रिमोट के केस में भी वैसा ही होता है। यहाँ तक सप्लाई रहेगा, सिलेक्टर स्विच में हम लोग रिमोट सिलेक्ट करेंगे तो सप्लाई यहाँ आया। उसके बाद कंट्रोल से या फिर सर्वर से एक DO command आता है, डिजिटल आउटपुट कमांड। तो वो आने के बाद इसको NC करेगा। ये NC होने के बाद सप्लाई सेम यहाँ तक आएगा, फेज यहाँ तक आया, ये पिक हुआ, ये पिक होने के बाद ये NC हो जाएगा और ये चला जाएगा। तो दोनों के केस में, इसके केस में, इसके केस में वही होता है। एक बार पिक कराएगा, पिक कराने के बाद होल्डिंग कॉन्टैक्ट अपने एक्शन में आता है और इसको कंटिन्यूस होल्ड करके रखता है ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर KA को। सिमिलरली KA hold हुआ तो KM that is main contactor on होगा, ऑन कमांड आएगा और ये ऑफ कमांड चला, ऑफ का इंडिकेशन चला जाएगा। फाइन। और ऑन ऑफ हो गया। अब ट्रिप के कंडीशन पे आते हैं। ट्रिप होने का क्या क्या सिचुएशन है नॉर्मल DOL के केस में। तो ट्रिप के कंडीशन में MPR को हमने यूज़ किया है, MPR का दिस, इसका एक NC use किया हमने, NO use किया है यहाँ पे, और एक Q that is MCCB इसका एक NO use किया है। ओके, जैसा कि पहले बात हुआ था, इन केस अगर कुछ अनबैलेंस होता है, अनबैलेंस का मतलब है अगर तीनों फेज में सेम करंट नहीं है तो ये सिस्टम अनबैलेंस रहेगा, या फिर मोटर जैम हुआ तो उसको मोटर स्टॉल भी कहते हैं। इन केस मोटर जाम हो गया, ज़्यादा करंट ले रहा है, तो as per the design, as per the settings इसका जो कॉन्टैक्ट्स है वो चेंज होगा, NO to NC होगा, क्योंकि ओवर करंट लिया है तो सडनली सिस्टम को प्रोटेक्ट करना है, मोटर को प्रोटेक्ट करना है और बाकी इक्विपमेंट्स को भी प्रोटेक्ट करना है। अगर ज़्यादा करंट फ्लो कर रहा है तो सब कुछ डैमेज होने का चांसेस है। तो ये in case of abnormal condition ये NC होगा। ये NC होने के बाद directly KT that is trip contact, trip auxiliary contact, ये पिक होगा और एक ये LED glow होगा। और सेकंड केस है QQ, अगर बहुत ज़्यादा करंट, क्योंकि MCCB का भी अलग अलग सेटिंग्स रहता है, उसके बारे में अलग एक वीडियो है, तो अलग अलग सेटिंग्स पे ये NO to NC होगा। इनकेस ज़्यादा करंट है या फिर ग्राउंड करंट है तो उसके अकॉर्डिंगली इसका भी NO to NC switch होता है पोजीशंस। तो ये NC होगा, NC होने के बाद सप्लाई यहाँ आएगा and similarly this trip circuit system को ट्रिप करवाएगा एंड then ये वाला LED जो भी डिज़ाइन इसका ग्लो इंडिकेशन है वो ग्लो होगा। तो ये था लाइक पावर सर्किट और कंट्रोल सर्किट के बारे में how to study, और होप समझ में आया होगा आप लोगों को कुछ हद तक कैसे पढ़ते हैं, कैसे एक एक पोजीशन को, क्योंकि ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, कैसे रिलेट करते हैं, ये चीज़ कहाँ पे यूज़ हुआ है, तो एक डिटेल रहेगा और फेरुल है। I hope almost clear हुआ होगा। Thank you. Please subscribe the channel, like अगर अच्छा लगा होगा तो कमेंट बिलो अगर कुछ पूछना है या फिर किसी और टॉपिक पे एक वीडियो बनाने का आपका अगर वैसा कुछ है रिक्वेस्ट तो हम लोग उस पर काम करेंगे। Thank you.